नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। आज आपके साथ हम चर्चा करेंगे G20 की, जिसकी अहम बैठक चल रही है इंडोनेशिया के बाली में। आखिर जब चर्चा होती है दुनिया की 60 फीसदी आबादी की, या यूँ कहें कि 70 फीसदी जो सकल घरेलू उत्पाद है, जीडीपी है दुनिया का, ये तमाम चीजें जुड़ी हुई हैं जी बीस के देशों से, और ये देश मिल रहे हैं, चर्चा चल रही है, दुनिया की तमाम ताकतवर अर्थव्यवस्थाएँ इसमें शामिल हैं और इस समय तमाम ताकतवर देश और उनके नेता एक दूसरे से मिल रहे हैं, हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। जो कूटनीतिक तनाव चल रहा है, चाहे वो ताइवान को लेकर चल रहा हो या यूक्रेन युद्ध को लेकर चल रहा हो, और इस पूरे घटनाक्रम में जिस तरह से ग्लोबल मंदी के बाद यह उभरा है G20, क्योंकि यहाँ आपको यह बताना जरूरी है कि पहले जो जी सेवन था वह किस तरह से जी आठ बना और उसके बाद 2008 के बाद जब संकट बढ़ा विश्व अर्थव्यवस्था का, तब जी बीस बनाया गया ताकि इस संकट से दुनिया को निकाला जा सके। आइए देखते हैं क्या चल रहा है G20 की इस अहम बैठक में। चर्चा करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं G20 पर। G20 की जो बैठक चल रही है, ये एक बहुत अहम परिप्रेक्ष्य में इस पर चर्चा इसलिए भी जरूरी है क्योंकि दुनिया में दो चीजें बहुत तेजी से जो बढ़ रही हैं जिसको लेकर चिंता है, खास तौर से जिस तरह से यूक्रेन में जो तनाव चल रहा है, युद्ध चल रहा है, नाटो और रूस के बीच जो तनाव है वह, और अमेरिका और चीन के बीच जो तनाव है वह। इस मद्देनजर G20 की जो बैठक है, क्योंकि तमाम बड़े-बड़े देश यहाँ पर मौजूद हैं, विश्व की तमाम शक्तिशाली अर्थव्यवस्थाएँ यहाँ मौजूद हैं और शक्तिशाली नेता भी हैं यहाँ पर, तो ऐसे में आप कैसे देखते हैं G20 की इस बैठक को?
देखिए, G20 ट्वेंटी की अहमियत क्या है, ये एक प्रश्न चिन्ह बन चुका है। इसीलिए प्रश्न चिन्ह बन चुका है कि जी सेवन जो देश थे, पहले एक बार जी एट हुआ था, इसके बाद जी सेवन फिर हो गया क्योंकि रूस को बाहर निकाल दिया। उनको लगता है कि दुनिया के ऊपर उनकी बोलबाला रहनी चाहिए और G20 सिर्फ इसलिए बना था कि उस वक्त अर्थ संकट जितना था 2007-8 की, उसको देखते हुए उनको ज़रूरत थी कि दूसरे देश भी इस क्या कहते हैं अर्थ नीति की जो संकट थी दुनिया में, इकोनॉमिक क्राइसिस जो थे, उसको उभारने के लिए, उसको उभारने के लिए और भी देशों की मदद चाहिए थी।
जो संकट में फंसी हुई थी विश्व अर्थव्यवस्था,
इसीलिए उस क्राइसिस के लिए G20 बना था। उनको लगता है कि G20 का अब कोई भूमिका नहीं होना चाहिए। ये भूमिका सिर्फ जो जी सेवन देश है वही प्ले करेंगे, दुनिया को बताएँगे कहाँ चलना है, क्या करना है, नहीं करना है। उसकी एकछत्र आधिपत्य जो टोटल हेजेमनी जो एक ज़माने में अमेरिका की थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, इसके बाद नाइन्टीज़ में, नाइन्टीज़ के दशक से जो शुरू होता है सोवियत यूनियन के पतन के बाद, वो बोलबाला जो उनका था वो इस वक्त नहीं है। पर वो नहीं चाहते कि दूसरे मुल्क इसमें आए, शिरकत करे और उनको उनकी बातें सुननी पड़ी। तो मुझे लगता है इसीलिए G20 की इस बैठक से कुछ निकलने वाला नहीं है, हो रहा है, कुछ चीज़ें होगी। इंडोनेशिया और भारतवर्ष दोनों की एक स्टेक है इस पे, क्योंकि इंडोनेशिया इस वक्त प्रेसिडेंट है, भारतवर्ष अगले बार प्रेसिडेंट होने जा रहा है।
अगले बार बन जा रहा है, दिसंबर से ले रहा है।
तो हाँ, तो इसीलिए ये नहीं चाहते कि G20 फेल करे, पर इन दो मुल्कों के अलावा लग नहीं रहा है और किसी का G20 से कोई अपेक्षा है कि इससे कुछ निकलने वाला है, या ऐसे कोई कदम वो उठाएँगे जिससे कुछ शांति की तरह, जो आपने कहा कि चाहे यूक्रेन युद्ध हो, चाहे जो टेक्नोलॉजी वॉर कह सकते, टेक वॉर, इकोनॉमिक वॉर अमेरिका और चीन के बीच में है, उसमें कुछ आगे बढ़ने की कोई आ, क्या कहेंगे, कुछ हमें रूपरेखा देखें।
जी। लेकिन प्रबीर यही दिखाई भी दे रहा है कि दोनों जो नेता हैं बाइडन और शी जिनपिंग, ये तो कम से कम मिले ताइवान के बाद जो लग रहा था जिस तरह से आक्रामक अमेरिका था कि संवाद होगा कि नहीं, संवाद हुआ और संवाद में सिर्फ जो खबरें हम तक पहुँची हैं उसके मुताबिक सिर्फ ताइवान ही पर चर्चा रहा, जो टेक वॉर और जो चिप वॉर चल रही है उस पर चर्चा के बारे में हमें अभी तक जानकारी नहीं है। तो ये जो बातचीत है ये आप कैसे देखते हैं?
देखिए, ताइवान के बारे में दोनों ने अपनी जो पोजीशंस है उसको दोहराया है, तो उसमें कोई बदलाव की नज़रिया नहीं दिखने को मिल रहा है। इतना ज़रूर है, बाइडेन कहा, इसने ये बात कहा कि ताइवान में जंग शायद अभी नहीं होने वाला है। अब सबको मालूम है ताइवान पे जंग नहीं होने वाला है, और ये धमकियाँ जो दे रहे थे अब कुछ करेंगे तो ये हो जाएगा, और ताइवान के बारे में चीन भी ये कह चुका है कि अगर ताइवान आज़ादी घोषणा करता है, वही बात रिपीट किया।
आज़ादी हुआ, क्योंकि इस बार भी उन्होंने भी रिपीट किया है वही बात।
तो दोनों अपने बातों पे बरकरार है, पर दोनों परस्पर विरोधी नहीं है। तो इसीलिए ये तो एक हिसाब से पोजीशंस बता रहे हैं कि ये हमारी पोजीशंस है, ये लाइन लक्ष्मण रेखा हमारी ये है। पर उससे कोई शांति की, कोई नॉर्मलसी की झलक झलक तो नहीं मिल रही है।
उम्मीद की जाए।
सिर्फ़ इतना बात बात हुई है कि बातचीत अभी शुरू करेंगे। अब करीब करीब बातचीत बंद हो चुकी थी, बातचीत फिर शुरू होगा।
ब्लिंकन भी जाएँगे।
ब्लिंकन जाएँगे, बातचीत शुरू होगा। पर उनका अमेरिका का जो मुख्य सवाल है कि आप टेक्नोलॉजी के स्तर पे आप हथियार घेर दे, वो नहीं होने वाला है, साफ़ है। और जो दूसरी बात है कि आप रूस पर प्रेशर डालें कि वो हथियार घेर दे, ये दोनों चीज़ चीन करने के लिए तैयार नहीं है, ना कि इसकी कोई उम्मीद हम लोगों को किसी और को होनी चाहिए, कोई भी मुल्क इसको मानेगा नहीं।
जी आ, इसी मद्देनजर अब भारत को आ, क्या असर पड़ेगा, क्योंकि भारत के पास अध्यक्षता आ रही है, तो G20 से भारत आ, के लिए क्या संकेत मिलता है? क्योंकि कई मुद्दों पे भारत की चिंता है, एनर्जी पर चिंता है, क्लाइमेट चेंज पर बातचीत हुई है, और बहुत बड़ी बात कि यूक्रेन में युद्ध विराम की बात चल रही है, डिप्लोमेसी की बात चल रही है कि भाई कूटनीतिक हस्तक्षेप हो। इस मद्देनजर G20 से भारत को क्या हासिल आपको लगता है?
देखिए, G20 के जो फॉर्मेशन है वो अगर कोई रोल प्ले करता, रोल अदा करता है तो हमारी उस पर अध्यक्षता करने का एक फ़ायदा होगा। अगर G20 में कोई इस तरह की रोल दिखाई नहीं पड़ता किसी को, तो G20 का अध्यक्षता भी, जैसे इंडोनेशिया इस वक्त उनकी प्रेसिडेंट की अध्यक्षता भी इसी तरह एक इवेंट के लिए होता है, इवेंट हो गया उसके बाद क्या, तो ये सवाल तो अलग है। अगर यूक्रेन युद्ध में कोई भारत का भूमिका हो, वो G20 के लिए नहीं, ताकि लोग समझ रहे हैं कि चाहे तुर्की हो चाहे भारतवर्ष हो, शायद ये बीच बचाव कर सकते हैं अभी भी, क्योंकि दोनों साइड के इनके साथ बातचीत है, बरकरार है।
बंद नहीं की है, दोनों डील कर रहे हैं।
रूस की रूस के साथ भी है, अमेरिका के साथ भी। सोच लीजिए, टर्की नेटो का पार्ट है, ठीक है ना, और वो रूस के साथ भी है।
जी।
यूक्रेन युद्ध में वो एक तरफा नेटो के पक्ष नहीं ले रहा है, तो ये एक सवाल है।
जी।
पर देखिए, अगर बातचीत करना है, उनको बीच बचाव करने के लिए लोगों की ज़रूरत नहीं है। अभी भी इस वक्त उनकी सीक्रेट सर्विस की जो चीफ्स है अमेरिका का और रूस का, वो तुर्की में इस्तांबुल में मिल रहे हैं, मिले हैं। और कहा तो है कि तीन घंटा बैठ के बर्न बार्न्स उनकी जब सीआईए का चीफ है, उन्होंने कहा हमने उनको धमकी दी है कि न्यूक्लियर अस्त्र आप इस्तेमाल नहीं करें। तो अमेरिका रूस तो कभी नहीं कहा कि हम न्यूक्लियर अस्त्र इस्तेमाल करेंगे, इसके चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं।
इस्तेमाल करने जा रहे हैं। हम्म। जी।
उन्होंने कहा हमारे के अस्तित्व अगर खतरे में होगा कोई भी अस्त्र इस्तेमाल कर सकते हैं, जो अमेरिका की भी पोजीशन है, जो सब देशों की पोजीशन एक हिसाब से है।
तो ये क्या है? तीन घंटे क्या बात कर रहे थे? मतलब बैकडोर बातचीत शुरू हुआ है, कुछ होगा नहीं होगा वो वक्त ही बताएगा। पर ये सोचे कि बीच बचाव करने के लिए दूसरों की ज़रूरत है, ये हकीकत नहीं है। हाँ, अगर कूटनीति एक जगह पर पहुँचती है जिसके लिए उनको बीच बचाव दिखावे के लिए लोगों की ज़रूरत है, तो उसमें भारतवर्ष हो, तुर्की हो और चीन हो और भी ऐसे मुल्क हो, जर्मनी हो, वो प्ले कर सकते हैं, उस भूमिका प्ले कर सकते हैं।
जी।
पर हमारा उस G20 से कोई खास फ़ायदा होगा ये हमें सोचना चाहिए नहीं चाहिए, क्योंकि G20 का उस वक्त इस वक्त वो भूमिका नहीं है। G20 से और जो दूसरे रीजनल ब्लॉक्स बन रहे हैं उनकी भूमिका है। ब्रिक्स की क्या भूमिका होगा सवाल ये है, क्योंकि लूला प्रेसिडेंट बन रहे हैं, जनवरी पहला तारीख वो अपना पद ग्रहण करेंगे।
जी। हम्म।
तो दुनिया की राजनीति कूटनीति कैसे बदल रही है उसको देखते हुए एक तस्वीर हमारे मानचित्र से भी साफ है जो आप देख रही हैं कि दुनिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा जी सेवन के पास नहीं है और वो अपना अस्तित्व, अपना अर्थनीतिक रास्ता खुद निर्धारित कर रहा है इस कूटनीतिक लड़ाई या युद्ध की लड़ाई के बाहर।
हम्म।
तो वो सैंक्शंस के अंदर नहीं है, जी सेवन का सैंक्शंस पे वो नहीं आए हैं।
जी।
तो ये सब देखते हुए वो क्या भूमिका होगा। दूसरा, जो एक ज़माने में उसको तीसरी दुनिया कहते थे, तो उस दुनिया का क्या रोल होगा ये देखने की ज़रूरत है, क्योंकि वो ज़्यादा इस वक्त अहमियत रखता है।
जी।
धीरे धीरे उनकी वॉइस आ रही है और अफ्रीका की वॉइस, जिसमें G20 में सिर्फ एक अफ्रीकन देश है, देश है वही साउथ अफ्रीका।
एक एक अफ्रीकी देश है। जी।
अफ्रीका ने कहा हम इतना बड़ा मुल्क है, कम से कम अफ्रीकन यूनियन को तो इस पे आप एक शामिल करते।
शामिल करते हैं आप। जी।
तो ये बातें अभी आ रही है, कैसे किधर जाएगी दुनिया की राजनीति देखने की बात है। ये बात सही है, पुराना जो राजनीति थी जिसमें अमेरिका हर चीज
जो कहता था और हो जाता था।
वो नहीं होने वाला है।
और कम से कम ऐसा लग रहा है कि G20 रूस को जिस तरह से किनारा करना चाहते थे जी सेवन के देश और खासतौर से अमेरिका और नेटो देश, उसमें तो सफल होते नहीं दिखाई दे रहे।
हाँ देखिए, उनका ये था कि पुतिन आते तो उनको शायद पब्लिकली ह्यूमिलिएट करने की कोशिश करते, वॉकआउट वॉकआउट करके एटसेट्रा एटसेट्रा, कुछ दिखावे के लिए कुछ चीज़ें करते, तो वो उसका मौका नहीं दिया कि आए नहीं, ठीक है ना।
हम्म।
उनको साफ मालूम था कि होने वाला नहीं है यहाँ पे। तो ये जो है वो डिग्रेड हो जाता है G20 की ही अहमियत, जब एक इतना बड़ा मुल्क का
मुखिया नहीं आता।
मुखिया नहीं आता। तो वो उनका शायद प्लान ये था कि रूस को कोने करके रूस को नीचे करने की कोशिश करेंगे, खास तौर से पुतिन को।
जी।
पिछले बार किया था, कोशिश किया था उसको अपमानित करना पब्लिकली, तो वो मौका नहीं मिला इस बार।
जी।
तो G20 इस बैठक से कुछ निकलते अभी दिखता नहीं है। अगर कुछ होगा तो मुझे काफ़ी अचरज होगा इस बात पे कि कुछ निकला।
जी।
अभी तक तो कुछ देख निक, निकलते हुए दिखता नहीं है और बातचीत भी अगर होगी तो ये यहाँ इस तरह के माहौल में नहीं होगी। वो बैकडोर बातचीत चलता है, चल रहा है, पर कहीं पहुँचते अभी तक तो दिख नहीं रहा।
हाँ, बस कम से कम ये दिखाई दे रहा है कि तमाम नेता जो आपस में लड़ रहे हैं, भिड़ रहे हैं, अलग खड़े हुए हैं, वो यहाँ एक संवाद स्थापित कर रहे हैं, फोटो शूट्स भी हो रहे हैं, फोटो ऑप्स हो रहे हैं।
फ़ोटो ऑप्स हो रहे
तो ये भी एक दूसरे ढंग का संकेत है कि बातचीत की संभावना विश्व कूटनीति में भी बनी हुई है।
और एक अच्छा तस्वीरें अखबारों में आ रही है, हमारी प्रधानमंत्री भी उसमें शामिल हैं, इंडोनेशिया के प्रधानमंत्री शामिल है, तो ठीक है, और छवि दिखाई पड़ती है दुनिया में।
जी।
सिर्फ ये नहीं कि पुतिन और बाइडेन ही दो तस्वीर है, शी तस्वीर है और भी तस्वीरें आ रही है, पर कूटनीति दुनिया की इस यहाँ से फ़ोटो ऑप फ़ोटो ऑप से कूटनीति का रास्ता नहीं निकलेगा।
जी। फ़ोटो फ़ोटो ऑप से नहीं चलते।
वो क्या है देखने की बात है। अब तक तो नहीं लग रहा कि G20 में उस तरह की कोई तैयारी है कि कुछ अलग रास्ता निकालने की।
जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, ऐसा लग रहा है कि G20 से जी सात के जो देश हैं वे बहुत खुश नहीं। वे रूस को किनारा करना चाहते थे, रूस पे जो सैंक्शंस लगाए हैं इस पे तमाम देशों की सहमति चाहते थे, ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन सवाल बहुत बड़ा है कि विश्व शांति की दिशा में G20 कोई सार्थक कदम उठा पाएगा या नहीं, क्योंकि दुनिया की बड़ी आबादी इस समय युद्ध नहीं शांति चाहती है। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए NewsClick, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।